तो आगे बढ़ते हैं अपन फिफ्टींथ क्वेश्चन पे। देखिए फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Function f x greatest integer of x square minus x square greatest integer ये फ़ंक्शन डिफाइन किया हुआ और पूछा है एक डिसकंटिन्यूअस कहाँ कहाँ पे होगा। अब देखो डिसकंटिन्यूअस या तो आप एक काम कर सकते हो कि सारे इंटीजर्स पे आप चेक करते जाओ, यानी दो तीन इंटीजर्स पे आप चेक कर लो तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा। या फिर आपको ये ज़ीरो एंड वन दे रखा है, इस पर आप चेक कर लो, उसके अलावा किसी और इंटीजर पे चेक कर लो, है ना? बट हम क्या करेंगे यहाँ पे, एक अप्रोच लगाते हैं। फॉर एग्जांपल हम क्या करते हैं इसके अंदर let x equal to n यहाँ पर अपन मान लेते हैं कि एन हमारा कोई इंटीजर है, क्योंकि इंटीजर पे बात की है ना तो हमने x को एन से रिप्लेस कर दिया, x को अपन ने एन मान लिया और एन हमारा इंटीजर है। इसके ऊपर मैं लिमिट निकालता हूँ। तो अब देखो, जब x मेरा इंटीजर है तो f ऑफ़ एन जो है, यानी इंटीजर पे जो वैल्यू आएगी वो n square minus n square, ये तो ज़ीरो हो जाएगा। अब limit x tending to n positive, अगर मैं एन पॉजिटिव की बात करूँ, एफ़ ऑफ़ एक्स क्या निकल के आएगा? देखो limit h tends to zero, limit h tends to zero, greatest integer of n plus h का whole square minus n plus h के होल स्क्वायर का ग्रेटेस्ट इंटीजर, ठीक है। तो इधर एन प्लस एच इसका greatest integer, n plus h इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना आएगा? एन आएगा। क्या बनेगा ये? एन का स्क्वायर, एन प्लस एच का होल स्क्वायर क्या बनेगा? N square plus h square plus twice of n h, इस पूरे का ग्रेटेस्ट इंटीजर, ठीक है। अब एन स्क्वायर तो एन हमारा इंटीजर है, तो एन स्क्वायर को तो मैं बाहर ले लेता हूँ, तो एन स्क्वायर को मैंने बाहर ले लिया, तो ये आ गया minus n square minus of h को कॉमन ले लो आप, एच प्लस टू एन। अब देखो एच आपका किसको टेंड कर रहा है? ज़ीरो को, है ना। Limit h tends to zero, यहाँ पे ये जो एन स्क्वायर है, ये जो एन स्क्वायर है कैंसिल हो जाएगा। एच हमारा ज़ीरो को टेंड कर रहा है तो ये वैल्यू पूरी क्या हो गई? ज़ीरो हो गई ना, तो अल्टीमेटली ज़ीरो निकल के आ गया। फ़ंक्शन की वैल्यू एन पर ज़ीरो थी, एन पॉजिटिव पर ज़ीरो है। अब हम एन नेगेटिव पर भी चेक करते हैं क्या आता है। तो limit x tending to n negative f of x, ये निकल के आएगा मेरे पास limit h tending to zero n minus h का whole square minus एन माइनस एच के होल स्क्वायर का ग्रेटेस्ट इंटीजर ठीक है? तो ये आ जाएगा इधर से limit h tending to zero. अब देखो एन माइनस एच है तो इसका greatest integer n minus one बन जाएगा। तो क्या बनेगा ये? एन माइनस वन का होल स्क्वायर। और इधर एन माइनस एच का होल स्क्वायर करोगे अगर आप तो क्या मिलने वाला है? एन स्क्वायर, देखो n square plus h square minus twice of n h. तो एन स्क्वायर बाहर आ जाएगा इधर से, माइनस कॉमन ले लेंगे, एच इंटू में एच माइनस टू एन। ठीक है, ये बात सभी को क्लियर है। अब h हमारा ज़ीरो को टेंड कर रहा है, तो देखो ये वैल्यू ज़ीरो को टेंड कर रही है, but zero minus two into n, तो कोई ना कोई इंटीजर होगा ना ये, है ना। आप मान लो वन टू थ्री ऐसी कोई भी वैल्यू है, ठीक है, तो कैसा बनने वाला है? नेगेटिव नंबर बनने वाला है, तो माइनस वन आ जाएगा इधर से, है ना। वैसे भी आप देखो एन से छोटा उसका स्क्वायर कर रहे हैं, तो एन से छोटे का स्क्वायर कर रहे हैं तो एन माइनस वन आ जाएगा इधर से, है ना। तो अब मैंने इसको बाहर निकाल के दिखा दिया आपको, तो ये कितना बनेगा? एन माइनस वन का whole square minus of n square minus h into h minus twice of n. तो ये बन गया मेरे पास में माइनस का वन, ठीक है। अब ये माइनस का वन क्या बन जाएगा आपका? प्लस का one, minus of minus one. तो एन माइनस वन का होल स्क्वायर को सिंप्लीफाई करो तो क्या आएगा ये? N square plus one minus two n minus of n square plus one minus two n minus of n square plus one, ठीक है। अब देखो अगर हमारा फंक्शन कहीं पर भी कंटिन्यूस होगा किसी भी एन पर, तो एफ ऑफ एन की वैल्यू जीरो आई है, वन एन पॉजिटिव पर वैल्यू जीरो आई है, तो इसको जीरो बनना पड़ेगा ना। तो एन स्क्वायर से तो एन स्क्वायर गया, टू माइनस टू एन का वैल्यू जीरो आ गया, तो two n equal to two आ गया, तो एन का वैल्यू वन आ गया। यानी कि ओनली वन पर ऑल इंटीजर्स पे डिसकंटिन्यूस होगा, केवल और केवल वन को छोड़कर। तो वन पर नहीं होगा डिसकंटिन्यूस, बाकी सभी जगहों पे डिसकंटिन्यूस होगा।